है बरेंस ऐसे आपको उम्मिद करता हूं कि सभी लोग थी तो वैसे करोना काल चलना तो हर आदमे को अपना सुरक्षा के साथ ही कोई काम करना है तो सब्सक्राइब में और इसमें कौन-कॉन से पोस आ रहे हैं तो इस योजना में कुछा है उसकी जानाइब है वहाले आपके बेड़ेता हूँ बिहार इस्तुटमर के इरकालजना जो है बिहार में जो कुछ सिक्षा लेना चाहते हैं तो कुछ सिक्षा में हमारे बिहार का रेशियो रोस इंडर्मेंश रेशियो जी यार जो होते हैं वह 14 असमर्ण तीन है उसको वहां के यह राश्टिय अंगपाद में कम से कम 24 में लेगा है तो इसके लिए उन्होंने ये योजना सुपकी जिसमें चार्व लाख में टक की साहता राश सरगार के दौरा सभी वर्गों के लोगों को दी जाए इसमें कोई यह नहीं है कि जेनरल में आर हैं सी स्टी में आर हैं सभी वर्गों के लोगों किसी भी जाती को किसी भी दर्म के लोगों उनसे कोई मतल में तो जी आर बढ़ाने के लिए राश सरकार ने ये योजना राई है और इस साल 2020-21 में कम से कम एक लाख इस्टुलेंट को ये किरिटकार देने का लख लखा गया है पिछले साल 75,000 और इस साल ये लख एक लाख किया गया है तो इसके लिए आपको कुंकिन चीजों की जवरत परेगी वो में पहले आपको जानगाने होगा कौन-कौन इसमें आ सकते हैं सबसे पहले ये योजना जो है बार्मी कप्छा के लिए लाख की गए तो उसमें एक चीज को बाद में एडिशनल जोड़ा गया पॉली टेक्निक पॉली टेक्निक चुकी फ्री ये पॉर्स О्यग değil गए बार्मी के बार्मी के लिए पहले इस पास नाःता हो, यह carチャ म तो बिहार में और विहार के बाहर पढ़ाई करने के लिए 4,080 की योजन दी जा रहे है विहार के बाहर जो भी पढ़ाई करेंगे उसमें कॉलेज को कम से कम नेक एग्रियर होना चाहिए या अड़ाइफ रेंकिंग होना चाहिए या कंवलेज का जो कोर्स है वो NBA रेंकिंग के अंदरगत आना चाहिए यह तीनों रेंकिंग रहेगा तो ही राजसरकार आपको यह क्रेड़ कार्ड देगी अब क्रेड़ कार्ड लेने के बाद बहुत साले चात्रों का सवाल यह आता है कि अगर मैंने क्रेड़ कार्ड लिया और मुझे नोकरी न पात की गोशना पहले ही करती है कि अगर छात्र धंग से पढ़ाई कर ले और उसे नोकरी ना मिले तो उन सभी छात्रों को हमारी सरकार यह जो भी रिन है वो माप कर देगी और अगर आपने नोकरी ली पढ़ाई की घंग से तो 4 परचंट का साधारन ब्याज है चार परचंट साधारन ब्याज मतलब सिंपल इंट्रेस्ट वह आप नहीं के बराबर ही इस ब्याज को मार सकते हैं तो नहीं के बराबर ब्याज है ब्याज तो आपको सरकार वैसे भी मार कर देती है और मूजदन आप आराम से जो है चोड़ा साथ साल में अराम से दे सकते हैं को उसकी बात है तो अब इसके बात यह आता है कि यह दोनों चीज तो कंप्लीट हो गया तो अब आवेदन के से करें आवेदन के लिए कि सब्सेए अब आवेदन के लिए इसमें जो है आप मोबाइल कर शकतेम मोबाइल एफ पर अब जो है इसमें कंप्यूटर में बेटका वब गादन कर सकते हैं कि उसके बात आवेदन करने के बाद आप को जो है एक है यह रसीद मिलेगा कि इसके बाद उसको ले करके जिलानी बंधन प्रामर्स के लिए डी आर्सीसी में जा करके अपना जो है फॉर्म को जमा किजिएगा उसको सत्यापित किजिएगा कि आप ही वो छादक है आपने जहां एनिमिशन के लिए आविदन किया था वहां से आपको लीडर मिलता है आपने वहां जो आविदन के बाद आपको जो आफ टेस्ट लिए गया उसमें आपकी इस तरह पास कि होंगे उसके बाद आपको बोना फारलेटर मिलता है उसके बाद आपके अवस्यक्त दस्ताविश दस्मी बाड्मी आधार काड पिताजी का अधार काड पेन कार्ट सारे दॉकुमेंट लेकर के पिताजी के साथ या माता जी के साथ वहां DRCC क्वाड रेमें जाकर के सारे को सत्यापीत घरवा करके औरिजिनल डॉकुमेंट के साथ वहां जा करके आपको उसके बाद जो है एक प्राप्ती रसिद मिलेगा जाने के बाद सारा को सावेदन कीजिएगा उसके बाद आपको एक प्राप्ती रसिद मिलेगा प्राप्ती रसिद लेकर के आप घर आईएगा और वहां से आपको SMS और इमेल के माधियम से समय समय पर आगे की जानकारी दी जाएगी कि आपका पेमेंट कॉलेज में गया है आपका क्या हुआ है नहीं हुआ है किसी कारण से रिजेक्ट होता है तो वह बताया जाएगा कि आपका यह डॉकुमेंट छूट गया है तो वह डॉकुमेंट अपने सावेज मैं आपको फिर से पता देता हूं एक वार आवेदक एवं सा आवेदक का आधारकार दिहार सरकार की गाइडलेन के इसाब से मैट्रिक 10 पलस टू एवं अंतिन सफल परिक्षा पत्र का अंक परमान पत्र प्राप्थ छात विर्ति निशुट से शिख्षा समन्धित परमान पत्र दिप्यादी एक वांट नम्मर कि बैंक में आपक जिस भी बैंक में खाता हूं उसका पुरा डीटेल जिस संस्था में ना सब्सक्राइब लेटर कि एडमिशन लेने का रसीद कि आपने पॉलेज को पांच जार दश जार दो जार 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 जो भी जमा किया है उसका रसीद यह सारा डॉक्मेंट जो है और घर का रास जो है कोई भी आवास यह परमान पर विजदी बिल टेलीफॉन बिल कोई सब्सक्राइब डिकलाज कहां अब कि एक अट हां प üzerine सब्सक्राइब 1 जार खेल स्ब्सक्राइब 306 रसीद कि आप प्राफ्ती रचित मिलने में पार 11 इससे हैँ अप आराम से उसको पर आपके कि पर के लिए पर अरुघे धिए बटाएब आपकी जाएंगी अपको को एक Chief अब आप लोग ये सोचते होगे कि अगर मेरे कॉलिज का फीस जैदा है तो वो कैसे होगा तो उसका उपाय है कि आप अगर छातविर्ती में आते हैं तो कुछ पैसे तो छातविर्ती से चले जाएंगे अगर आप छातविरती में नहीं आदें तो बांकी पैसे आपको खुद से भरने हैं तो आपको मान लो अगर आपने 6 लाग का कोई कोर्स किया तो आपको 2 लाग रुबिए खुद से भरने हैं, 4 लाग सरकार से जाएंदWow तो 50,000 रूपे सलाना आपको खुद से लगाने पड़ेंगे तो ये सब बात के को आप अपने दिमाग में अवस्य रखे मैं आपको फिर से बता देना पचाता हूँ कि इसके अंतरगत कौन-कौन से कोर्स आते हैं इसकी जानकारी आप ले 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 नमर एक बीए बीस्सी बीकॉम अल सब्जेक्ट ये आपको इसके अंतरगत डाल दिया गया है क्योंकि पहले लग लग रहा था कि ये सब्जेक्ट नहीं आएंगे M.A. MSC. M.C.M.C.M. All subject A.L.I.M. Sanskrit BCA, M.C.A. B.A.C. Information Technology Computer Science Computer Application B.A.C. Agriculture B.A.C. Library Science Bachelor of Hotel Management B.T.E.C. All subject B.T.E.C. All subject Hotel Management Catering Hospitality Management Diploma in Hotel Management 3-year courses इस बात को भी ध्यान में रखिये हैं बीएसी नर्सिंग भी फार्मेसी बेचलर बेटनरी साइंस बेचलर अइरुबर्धिक मेडिसीन एंद सर्जरी बीव एमस बह एमस बीदिया एश जी अनम बेचलर अफिजो थेरपी बेचलर अफूपरेशनल थेरपी डिपलोमा इन फोर्ड नूट्रिसियन और डियेटिशियन बेचलर अफ मार्स कम्मिकेशन मीडिया एंद जर्नलिज् बेचलर अफूपरेशन नहीं है याद रखिएगा बेचलर अफूपरेशन बेचलर अफूपरेशन नहीं है याद रखिएगा बेचलर अफूपरेशन नहीं है याद रखिएगा बेचलर अफूपरेशन नहीं है याद रखिएगा बेचलर अफूपरेशन नहीं है याद में जो कोर्स जो रहा गया है वो हमेशा याद रखेगा पोले टेक्निक और इसमें एज की पातरता जो है वो 25 साल तक है डिप्लोमा और ग्रिजवर्शन लेवल की कोर्स के लिए है और पोस्ट ग्रिजवर्शन के लिए 30 साल मैक्सिमम है तो इस सभी बात को हमेशा ध्यान में रख करके आगे की कैसे हमें लेना है नहीं लेना है यह सभी सोचना है और नैक का A-grade college NBA NIRF rank college ही में परहाई करना है बिहार के अंदर सभी colleges में पैसे जाएंगे बिहार के बाहर याद रखिएगा government college होना चाहिए या फिर NAC का college होना चाहिए otherwise किसी college को payment नहीं जाना है धन्यवाद